तो चलिए दोस्तों, ब्रेकफास्ट में आज हम बनाते हैं इडली। तो मैं बहुत दिनों से प्लान कर रही थी आपके लिए Soft एकदम fluffy idli लेकर आने की, तो आज फाइनली मैंने इसे बना लिया है। साथ में बनाएंगे दो तरह की लाजवाब चटनी, जो इडली डोसा किसी के साथ भी बहुत tasty लगती है। एकदम ऑथेंटिक स्टाइल में इसे बनाएंगे, जिसे आप बनाने के बाद एकदम से सभी घर के लोग बहुत पसंद करेंगे, आप बहुत एंजॉय करेंगे। तो चलिए आज हम इडली और साथ में दोनों तरह की चटनियाँ भी बनाएंगे, जो इडली डोसा किसी के साथ भी आप खा सकते हैं। और वीडियो को बिना स्किप किए देखेंगे तो परफेक्टली आप इसे सीख सकते हैं। तो जो लोगों की इडली Soft नहीं बनती है तो क्यों नहीं बनती है वो भी मैं शेयर करूँगी। तो चलिए दोस्तों फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो इडली बनाने के लिए परफेक्ट मेज़रमेंट होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे हम तीन कप के लगभग चावल ले लेंगे और यहाँ पे मैंने चावल इडली राइस का इस्तेमाल किया है। ये उसना चावल जिसे हम कहते हैं वो नहीं लेंगे, और जो परबॉइल्ड राइस होती है वो सब नहीं लेना है। आपको यहाँ पे इडली राइस लेना है, ये सुपरमार्केट में मिलेगी। अगर आपको ये इडली राइस बाज़ार में नहीं मिलती है, वैसे तो ये नहीं मिलती है आसानी से, लेकिन अगर आपको मिल गई तो ठीक है, नहीं मिलेगी तो आप अरवा चावल ले सकते हैं, जो मोटे वाले आते हैं बस उसे भी ले सकते हैं। चावल को अच्छे से धो लेंगे और तीन कप चावल लिया है, परफेक्ट मेज़रमेंट है ये। तो आप कप नहीं है मेजरिंग कप तो आप कटोरी से भी ले सकते हैं। एक कप मैंने यहाँ पे उड़द की दाल ली है, ये बिना छिलके वाली है क्योंकि छिलके वाली के इस्तेमाल हम इडली बनाने में नहीं करते हैं। एक छोटी चम्मच हम यहाँ मेथी दाना डालेंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो आप मेथी दाना को स्किप ना करें, आप इसे ज़रूर डालें। इसे अच्छे से दाल को इसके साथ वॉश करेंगे बहुत बढ़िया से, और उसके बाद इसे भी फूलने के लिए रख देंगे छः घंटे के लिए। तो चावल दाल को पहले फूलने देंगे और उसके बाद हम इसे पीसेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम दाल को पीसना शुरू करते हैं। फूल चुकी है दाल, तो दाल पीसेंगे किस तरीके से दोस्तों, एकदम स्मूथ ग्राइंड करेंगे। थोड़ा पानी लगेगा तो पानी डाल के पीस ले, कोई दिक्कत नहीं है। और इसके बाद इसे एक बाउल में डालेंगे और इसे फेंटेंगे। फेंटने से ये बहुत हल्का हो जाता है, जिससे फर्मेंटेशन आसानी से होगी। तो दाल को हमने फेंट लिया है और चलिए अब हम चावल को भी ग्राइंड कर लेते हैं। चावल को ग्राइंड हम बैचेस में करेंगे, एक बार में नहीं करेंगे, तो थोड़े थोड़े दो बार के बैचेस में आराम से हो जाएगी। और इसे भी स्मूथली पीस के हम इसी दाल वाली बैटर में डाल देंगे। थोड़ा सा पानी भी आप ऐड कर सकते हो अगर आपको पीसने में दिक्कत आती है। और दोनों चीज़ को हम लगभग दो से तीन मिनट के लिए और फेंटेंगे, जिससे उड़द की दाल इसके साथ मिक्स हो के बहुत अच्छा फर्मेंटेशन हो। बारह घंटे या तेरह घंटे लगभग आप दे देंगे। ठंडे के दिन में आप चौबीस घंटा लग जाएगा, लेकिन आप गर्मी के दिन में अगर इसे बनाते हैं तो आपको बारह घंटा ही लगेगी। तो देखिए फर्मेंटेशन हो चुकी है। ये बहुत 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 हल्का बनता है। आप इसे बनाएंगे तो आपको बिल्कुल भी रिज़ल्ट ख़राब नहीं मिलेगा, एकदम परफेक्ट रिज़ल्ट मिलेगा। तो थोड़ा सा पानी नमक हमने डाल लिया है स्वाद के अनुसार और इसे अच्छे से फेंटेंगे। उड़द की दाल फर्मेंटेशन के लिए बहुत ही बेहतरीन होती है। अगर आप उड़द की दाल आप कोई भी चीज़ में डालते हो फर्मेंटेशन बहुत जल्दी हो जाती है। तो हम इसे अच्छे से फेंट लिया है, देख सकते हो कितना हल्का है। और बैटर को मैंने थोड़ा सा पतला किया।
ग्रीस करेंगे तेल से और यहाँ पे हम एक चौथाई हिस्सा फ्लेम को छोड़ देंगे ताकि ये fluffy बनेगी तो हल्की होगी तो थोड़ी सी राइज होगी, तो इसलिए हम इसे थोड़ा सा छोड़ देंगे। तो बैटर को इस तरीके से डाल लें। तो अगर आपके पास जो भी फ्रेम है आप उसमें डालें और इसे स्टीम करने के लिए 20 मिनट के लिए रखेंगे। तब तक हम चटनी बनाएंगे। चटनी के लिए आप कोई भी तेल ले सकते हो। यहाँ पे मैंने चार सूखी लाल मिर्च और कुछ लहसुन की कलियाँ डाल ली है। आधा कप चना दाल डालेंगे और इसे फ्राई करेंगे एकदम लो फ्लेम में धीरे धीरे करके, क्योंकि चना दाल लो फ्लेम में बहुत अच्छे से फ्राई होती है। जैसे ही थोड़ी सी चना दाल फ्राई हो जाए हम इसमें बादाम डालेंगे आधा कप। तो आधा कप हम मूंगफली हमने डाल लिया है और इसे भी हम रोस्ट करेंगे। चना दाल का टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है, मूंगफली बाद में हमने इसलिए डाला क्योंकि मूंगफली बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है। उसके बाद इसे हम ठंडा करके इसे ग्राइंड कर लेंगे नमक के साथ। तो नमक डाल के हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। ग्राइंड करने के बाद इसे भी स्मूथ पीसें और चटनी कितना गाढ़ा पतला जो भी रखना है आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। चलिए इस चटनी का तड़का लगाते हैं। सरसों के तेल से तड़का लगाएंगे, राई उड़द की दाल डालेंगे, थोड़ा सा सूखी लाल मिर्च और कड़ी पत्ता फ्रेश डालें। अगर फ्रेश है तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो फ्रेश हमने डाल लिया है और तड़का लगाएंगे। तड़का लगने के बाद ये चटनी बहुत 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 लाजवाब हो जाती है, आप जितना सोच सकते हैं उससे भी ज़्यादा। तो ये मेरी फेवरेट चटनी है और मैं अक्सर इसे बहुत सारी रेसिपी के साथ बनाती हूँ। तो चलिए अब हम दूसरी चटनी बनाते हैं। यहाँ पे हरी धरी हरी मिर्ची लेंगे, लहसुन की कुछ कलियाँ ले लेंगे, उसे थोड़ा सौटे करेंगे। फिर उसके बाद हम प्याज डालेंगे। प्याज थोड़ी से एक से दो प्याज ले लें। यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा ज़्यादा चटनी नहीं बना रही हूँ तो अपने हिसाब से ले लें। और उसके बाद आधा कप मैंने यहाँ पे चना दाल लिया है। चना दाल रोस्टेड पहले से है तो रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ कड़ी पत्ता लेंगे और उसके बाद इसे भी फ्राई करेंगे। थोड़ी देर के लिए इसे रोस्ट करें लो फ्लेम में और जैसे ही ये अच्छे से फ्राई हो जाते हैं ठंडा करें और इसे ग्राइंड करें। इसे भी ग्राइंड करेंगे और इसकी भी स्मूथ चटनी बना लेंगे। उसके बाद इसका तड़का कैसे लगाना है थोड़ा अलग स्टाइल में। सरसों के तेल में मैंने उसी तरीके से राई डाला है, उड़द की दाल डाल ली, सूखी लाल मिर्च डाल ली और कड़ी पत्ता डाल लिया। लेकिन यहाँ पे तड़का हम उसमें नहीं लगाएंगे, हम यहाँ पे पैन में लगाएंगे। तो थोड़ा सा सौटे होने दें और उसके बाद वो जितनी भी चटनी हमने पीसी थी उसे हम डाल लेंगे और उसके बाद इसे फेंट लेंगे। कलर इस तरीके से इसलिए आया क्योंकि हमने यहाँ पे कड़ी पत्ता डाला था, इसलिए नमक डालेंगे और थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे। चटनी काफ़ी थिक बनती है इस तरीके से क्योंकि चना दाल की वजह से ये थोड़ी सी थिकनेस आ जाती है और ये चटनी बहुत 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 टेस्टी लगती है। तो इसे भी आप इसी तरीके से बनाएं। एक बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे क्योंकि हमने सारी तैयारियां कर ली है इडली को सर्व करने की। तो इस तरीके से चटनी रेडी है, दोनों ही चटनी रेडी है और हमारी इडली भी फाइनली रेडी ही हो गई है। तो चलिए फटाफट से इडली को डीमोल्ड करेंगे, थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। और ये देखिए कितनी आसानी से निकल गई है। देखिए कितनी Soft बनी है दोस्तों, बहुत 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 Soft बनी है इडली। अगर आप इस तरीके से इडली बनाते हो तो आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपकी इडली फेल हो गई है, आप इडली नहीं बना सकते हो। बहुत ही हल्की फुल्की सी इडली बन जाती है। तो है ना बहुत आसान रेसिपी।
अगर आप इस तरीके से इडली और उसके साथ चटनी बनाओगे तो बहुत ही सभी आपके घर में लोग, जितने भी लोग हैं ना, आपकी तारीफ़ करेंगे, ये मेरी गारंटी है। और ये वाली चटनी ना बहुत ही लाजवाब लगती है, इसे मैं डोसे के साथ भी बनाती हूँ। बिना नारियल का भी आप बहुत tasty चटनी बना सकते हो, आपको नारियल की ज़रूरत ही नहीं है। तो आप इस तरीके से बनाओ इडली और उसके साथ ये tasty वाली चटनी, और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये दोनों चटनी और इडली कैसी लगी। और वीडियो पसंद आने पे बस आपको छोटा सा काम करना है, आपको बस मेरे वीडियो को लाइक करना है, चैनल को subscribe करना है इसी तरह की रेसिपी के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।